जिहाद, नमस्कार, आज मैं आप लोगों को खड़िया जनजाती की गोत्रों के बारे में बताने वाले हूँ खड़िया जनजाती जार्खन, उरिशा, चतिसगर और मध्या प्रदेश में मुख्या रूप से निवास करती हैं और यह यहां की मूल जनजातियां है खड़िया समुदाय, खड़िया समाज, तीन विभागों में या तीन उप विभागों में बटे हुए हैं और इन तीनों उप विभागों के अलग-अलग गोत्र हैं तो आज हम इनके गोत्रों के बारे में जर्जा करेंगे चलिए, इनके क्याखे गोत्र हैं, वो हम सुनते हैं. ख़डिया जंजाती तिन उप विभागों में विभाजित है. पहला है डेल की ख़डिया या धेल की खडिया, जिसको महँ खडिया भी कहा जाता है. डेल की खडिया में दस गोत्र है. पहला मुडू, मुडू का अर्थ होता है कच्छुआ, दूसरा सुरेन, सोरेन, सेरेन या तोरेन, जिसका अर्थ है सोरें या पत्थर तीसरा है समड या समद, जिसका अर्थ है किरकेटा, सरत चंदर राय ने इसका अर्थ हीरन बताया है चवथा है बागे, जिसका अर्थ है टेटे, पाच्वा है बारलिहा, जिसका अर्थ है बा या धान छट्वा है चरहड या चरहा, जिसका अर्थ है छेतरी चिडिया, सात्वा है हसड़ा या डूंग डूंग या आइंद, जिसका अर्थ है इल मचले आठ्वा है मैल, जिसका अर्थ होता है बिलूंग या धूल, नावा है किडो, जिसका अर्थ है बाग, और दस्वा है तुपनो या तोपो, जिसका अर्थ है चिडिया दूसरा है दूद खडिया, दूद खडिया को तोमलेंग खडिया भी कहा जाता है तोमलेंग खडिया के नाव गोत्र हैं, पहला डूंग डूंग या इंद्वार, जिसका अर्थ है लंबी मचली दूसरा है कुल्लू, जिसका अर्थ है कच्छवा, तीसरा है सोरेंग, जिसका अर्थ है पत्थर चोथा बिलूं, जिसका अर्थ है नमक, पाच्वा बा, बारला या धन्वार, जिसका अर्थ है धान छट्वा है केरकेट्टा, जिसका अर्थ है चिडिया, सात्वा है टेटे, जिसका अर्थ है चिडिया, आठ्वा है टोपो, जिसका अर्थ भी चिडिया होता है और नावा है कीडो जिसका अर्थ है बाग तीसरा है एरंगा खड़िया या पहाडी खड़िया या कोनोन खड़िया या सबर खड़िया एरंगा खड़िया के गोत्र, छेत्र और जगाह के अनुसार अलग-अलग बताए गए हैं जिसमें मयुर्भंज जीले के एरंगा खड़िया के छह गोत्र हैं पहला साल एक प्रकार की मचली है दूसरा अशोक जिसका अर्थ है पेड तीसरा सारू एक प्रकार का कंद चोथा बालिया एक प्रकार की मचली पाचवा सालूक एक प्रकार की चिडिया छटवा नाग जिसका अर्थ होता है साप और मान भूम के एरंगा खड़िया के छह गोत्र हैं पर मयूर भंज के गोत्र से अलग हैं जैसे पहला गुलिया गुलिया का अर्थ है साल मचली या मचली दूसरा भूया इसका अर्थ भी मचली ही होता है जारू जिसका अर्थ है चूहा चोथा बिडिया जिसका अर्थ है कंद पाच्वा तेसा अबुसारी जो एक चिडिया होती है और छट्वा है हेम्रोम या गुवा जिसका अर्थ होता है पान सी भूम के एरंगा खड़िया के गोत्र भी छह हैं लेकिन मयूर भंज और मान भूम से अलग हैं जैसे कुसली, खेलना, फुजूर, अंगारिया, कुईचा अथ्वा भूया और छट्वा है गोलगू खड़िया समाज, धेल की खड़िया, दूद खड़िया और एरंगा खड़िया को महा खड़िया, मैजला खड़िया और कौनोन खड़िया के नाम से भी पुकारते हैं ये सारी जानकारिया हमारे स्वर्गिये फादर डाक्टर जुआकिम डुंडुं द्वारा लिखित किताब खड़िया जीवन और परमपराएं से ले गई हैं आसा करते हूँ, आप इससे लाभानवित होंगे धन्यवाद, जोहार